Nupur Sharma के विवादित बयान के बाद तीन जून को कानपुर में हुई हिंसा के लिए क्राउड फंडिंग के आरोप में गिरफ्तार mukhtar baba पर पुलिस प्रशासन का शिकंजा लगातार कसता ही चला जा रहा है। सोमवार को जिला अधिकारी के आदेश पर बाबा बिरयानी के सभी प्रतिष्ठानों पर छापेमारी करते हुए उन्हें सील कर दिया गया। इससे पहले बाबा बिरयानी की दुकानों पर सैंपलिंग की कार्रवाई की गई थी। सैंपल फेल होने के बाद सोमवार को स्वरूपनगर, जूही, नवीन मार्केट, जजमाऊ समेत सभी दुकानों पर ए डी एफ का हंटर चला और कई दुकानों को सील कर दिया गया है। जो दुकानें बची हैं उन पर भी सैंपलिंग की कार्रवाई की जा रही है। दरअसल बाबा बिरयानी ने अलग अलग नामों से पूरे शहर भर में दुकानें खोल रखी हैं, जिन पर अब कार्रवाई की जा रही है। बाबा बिरयानी के मालिक mukhtar baba पर कानपुर हिंसा के लिए क्राउड फंडिंग का आरोप है। उस पर यह भी आरोप है कि उसकी दुकान पर ही हिंसा की पूरी पटकथा लिखी गई थी, जिसके लिए पत्थरबाजों को पाँच सौ रुपए से लेकर एक हजार रुपए तक दिए गए थे। जिसके बाद पुलिस ने mukhtar baba को गिरफ्त में लिया और उससे पूछताछ शुरू कर दी। इससे पहले दो हज़ार उन्नीस बीस में हुए सी ए ए हिंसा में mukhtar baba पर गाज गिरी थी, जिसके बाद mukhtar baba के खिलाफ कई मामले दर्ज हुए थे, लेकिन उसे उस वक्त क्लीन चिट दे दी गई थी। लेकिन अब उन अधिकारियों पर भी टेढ़ी नजर पुलिस प्रशासन की बनी हुई है जिसने उसे क्लीन चिट उस वक्त दी थी। माना जा रहा है कि उन अधिकारियों पर जल्द गाज गिर सकती है। अब इस पूरे मामले में उस दौरान जांच करने वाले संबंधित सभी अधिकारियों की फाइल खंगाली जा रही है। खुद पुलिस कमिश्नर विजय सिंह मीणा ने इस मामले में जांच के आदेश दिए हैं। खबर है कि पुलिस विभाग समेत प्रशासनिक अधिकारियों को रडार पर रखते हुए इनके खिलाफ कार्रवाई तैयार की गई है। Bureau report, V K News.